सत श्री अकाल बेटा जी, आज हम डिस्कस करेंगे कि अगर कोई मूविंग प्रोटॉन या पॉजिटिव चार्ज magnetic field में मूव करता है तो उस पर कितनी फोर्स लगती है। तो यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल लिया हुआ है। यहाँ पर पहले समझ लीजिए, ये जो magnetic field है ये आपकी तरफ आ रही है, जो हम डॉट से दिखाते हैं। तो ये आपकी तरफ, स्क्रीन से आपकी आंखों की तरफ जो है वो magnetic field है, और एक चार्ज यहाँ से इस तरफ एंटर किया है, उसकी वेलोसिटी कुछ है और ये वेक्टर से उसकी भी डायरेक्शन हम बता रहे हैं। Q charge की क्वांटिटी है, यानी कि वन कूलम, टू कूलम कितना चार्ज है वो है। तो इस पर कुछ फोर्स एक्सपीरियंस होगी, वो फोर्स कितनी होगी और किस दिशा में होगी वो हमें कैलकुलेट करना हो तो हम फॉर्मूला यूज करते हैं। वो फोर्स जो होगी Q जितना चार्ज है उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए V cross B से। यहाँ Q क्या है, जितना चार्ज है, V क्या है, जिस दिशा में आपका चार्ज जा रहा है, और B है magnetic field, यानी कि जो आपकी तरफ आ रही है X की कितनी स्ट्रेंथ है और डायरेक्शन तो हमें यहाँ से दिख रहा है आपकी तरफ आ रही है। तो अब इसको कैसे सॉल्व करें, हमें पता है क्रॉस प्रोडक्ट को कैसे खोला जाता है। Q हमें मल्टीप्लाई कर देना है V से, यानी कि V के जो मैग्नीट्यूड होगा उससे, फिर मल्टीप्लाई कर देना है जो B यानी कि जो magnetic field की वैल्यू है या मैग्नीट्यूड है उससे, multiplied by sine theta. What is theta? Theta is angle between V and B, यानी कि जो गति है हमारे चार्ज की और जो magnetic field की डायरेक्शन है उन दोनों की डायरेक्शन में कितना एंगल है, तो वो हो जाएगा साइन थीटा से हम उसे थीटा की वैल्यू यहाँ पे डाल देंगे। और क्योंकि यहाँ पर मैंने फोर्स का वेक्टर लगाया है तो यानी कि इसका जो आंसर आएगा वो एक वेक्टर ही आएगा। उसकी दिशा क्या होगी उसको मान लेते हैं हम एक यूनिट वेक्टर की डायरेक्शन में n नाम से, यानी कि मैग्नीट्यूड होगा ये और डायरेक्शन होगी ये। अब देखिए यहाँ पर हम ये चीज़ तो सिंपली कैलकुलेट कर सकते हैं, बट इसको कैलकुलेट करने के लिए, इसकी डायरेक्शन को कैलकुलेट करने के लिए हमें राइट हैंड थंब रूल लगाना होता है। अब जैसे मान लेते हैं कुछ वैल्यूज़, जैसे यहाँ पर जो magnetic field थी उसकी वैल्यू फाइव टेस्ला, यानी कि जो magnetic field के यूनिट होते हैं वो टेस्ला होते हैं, वही इलॉन मस्क वाली टेस्ला। तो टेस्ला साइंटिस्ट जो थे निकोला टेस्ला, उनके नाम पर इसके यूनिट हैं। फाइव टेस्ला की यहाँ पर फील्ड स्ट्रेंथ है, magnetic field स्ट्रेंथ जो आपकी तरफ आ रही है। और वेलोसिटी मान लीजिए फोर मीटर पर सेकंड की है और जो चार्ज है वो दो कूलम का है।
राइट। तो अब हम क्या आप बता सकते हैं कि ये जो चार्ज दो कूलम का है जो फोर मीटर पर सेकंड की स्पीड से इस magnetic field में जा रहा है, इस पर कितनी फोर्स लगेगी? फोर्स कैसे कैलकुलेट करेंगे? अब हम लगाते हैं फोर्स। दोबारा से फॉर्मूला याद कीजिए, चार्ज को मल्टीप्लाई कर देते हैं cross product of V and B, खुलकर ये क्या आता है, Q V B, Q V B sine theta and N unit vector, यानी कि एक वेक्टर ही है जिसका मैग्नीट्यूड ये होगा, जो फोर्स होगी उसका मैग्नीट्यूड या वैल्यू ये होगी और डायरेक्शन ये होगी। ये यूनिट वेक्टर क्या होगा, क्रॉस प्रोडक्ट से जो डायरेक्शन मिलेगी हमें, हम ये कहाँ से निकालते हैं, we calculate direction of force by right hand thumb rule, यानी कि इसकी डायरेक्शन जो है हम राइट हैंड थंब रूल से निकाल सकते हैं, जो इस एग्जाम्पल में हम लगाएंगे भी। तो चलो जो चीज़ें आती हैं आसान आसान, क्योंकि Q की वैल्यू भी दे रखी है टू है, V की वैल्यू है फोर, B की वैल्यू है फाइव, साइन थीटा पता है क्या हमें? देखिए V यहाँ पर जा रहा है और B आपकी तरफ आ रहा है, B इस तरह से हो जाएगा, B इस तरह से हो जाएगा, तो इन दोनों के बीच में क्या है, 90 डिग्री है, तो sine 90 degree into N unit vector, तो ये हो गया 40, साइन 91 होता है, तो इसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसलिए यहाँ नहीं लिख रहा हूँ, 40 एन एन यूनिट वेक्टर, यानी कि फोर्स जो लग रही है वो कितने न्यूटन की लग रही है, फोर्स जो लग रही है वो लग रही है हमारी 40 की ताकत है उसकी, पर डायरेक्शन हमने अभी तक नहीं बताई, ये डायरेक्शन हमें अभी निकालनी पड़ेगी राइट हैंड थंब रूल से, ये फॉर्मूले से नहीं निकलेगी, ये हमें फिगर से समझ आएगा कि V किस ओर है और B किस ओर है, थीटा की वैल्यू क्या है, और फिर हम निकाल पाएंगे राइट हैंड थंब रूल से इसकी डायरेक्शन। अब देखिए किस तरह से V cross B निकालना है। हमें जो ये तीन फिंगर्स होती हैं ये समझनी है, ये इंडेक्स फिंगर बोला जाता है और इसे मिडल फिंगर हो गई है, और ये थंब, ये जो थंब होगा ये हमें आंसर देगा कि फोर्स कहाँ जाएगी। ये हम पॉइंट करते हैं जो भी पहले लिखा हो। अगर यहाँ B क्रॉस B होता तो B की तरफ इंडेक्स फिंगर होती, यहाँ V पहले है तो हम V की तरफ इस फिंगर को रखेंगे, और जो 90 डिग्री पे ये वाली फिंगर है ये आनी चाहिए हमारी B की तरफ। अब कई बार मुश्किलें आती हैं, हाथ टेढ़े हो जाते हैं, अगर वी की डायरेक्शन में ऐसे बनाना हो तो इसको इजी करने के लिए हम कॉपी को भी तो मूव कर सकते हैं। कॉपी को अपने हिसाब से बना लेते हैं। तो हम फिंगर वन बाय वन खोलेंगे, तीनों फिंगर लेके जाएंगे तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर वी इस डायरेक्शन में, मैंने कॉपी टर्न कर ली तो बहुत आसान हो गया। ये देखिए वी इस डायरेक्शन में है। अब इसको खोल लीजिए, ये बी की डायरेक्शन होनी चाहिए, पर क्या है, नहीं, बी की डायरेक्शन तो आपकी तरफ आ रही है, तो मुझे हाथ थोड़ा सा मूव करना पड़ेगा। अब बिल्कुल ठीक है, ये देखिए वी की डायरेक्शन, बी की डायरेक्शन। अब मैंने आंसर ले लेना है जो मुझे ये थंब बता रहा है। देखिए यानी कि आपकी डायरेक्शन जो होगी, फोर्स की डायरेक्शन, वो उसको नीचे को धक्का लगेगा। अब इसको बना लेते हैं, यानी कि फोर्स जो लग रही है वो इस डायरेक्शन में लग रही है। ये है हमारा एफ वेक्टर जो हमने कैलकुलेट किया। यहाँ मैंने दिखा दिया इसको कि ये किस डायरेक्शन में होगा। अब इसी में थोड़े से एग्जाम्पल कर लेते हैं जिससे हमारे को ये डायरेक्शन निकालना आसान हो जाए, राइट हैंड थंब रूल जो है वो लगाना हमें आसान हो जाए। अब देखिए यहाँ पर मैंने चार एग्जाम्पल्स लिए हैं जिसमें वी और बी की डिफरेंट डायरेक्शन है और हमें निकालना है कि इसे फोर्स कौन सी डायरेक्शन में मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन से, हमारे सम नंबर वन से, जहाँ पे जो बी की डायरेक्शन है, ये बी की डायरेक्शन है जो आपकी तरफ आ रही है और वी की डायरेक्शन ये है। तो हमें अगर डायरेक्शन ही पता करनी हो सिर्फ फोर्स की, तो हम किस तरह से जाएंगे, वी क्रॉस बी की डायरेक्शन चाहिए हमें, तो हमें वी की तरफ अपनी फिंगर करनी है। तो अगर मुश्किल होता है तो हमें सिंपल मूव कर लेना और अपने हाथ से इसको वी ऐसे जिस डायरेक्शन में है रख लेना है। कॉपी को आराम से मूव कर सकते हैं और इसको खोल लेना है। ये बी की डायरेक्शन होनी चाहिए, यानी कि magnetic field की डायरेक्शन होनी चाहिए। ये तो अभी नहीं है क्योंकि magnetic field तो आपकी तरफ आ रही है, तो ये फिंगर आपकी तरफ हो जानी चाहिए। अब मुझे आंसर चाहिए। अगर देखिए यहाँ पे वी भी हो गया बिल्कुल डायरेक्शन में और बी भी हो गया। ये जो मेरा थंब है इस तरफ, राइट, ये आपको डायरेक्शन दे रहा है कि इसको जो फोर्स लगेगी वो इस तरफ लगेगी। This is the force vector. हमें सिर्फ डायरेक्शन पता करनी थी तो हमने डायरेक्शन लिख ली। अब आ जाइए सेकंड क्वेश्चन पे। यहाँ पर क्या हो रहा है, ये है magnetic field जो अंदर की तरफ जा रही है इस टाइम, आपकी तरफ नहीं आ रही, बुक के अंदर जा रही है। और ये जो क्यू चार्ज है वी, वो इस तरफ जा रहा है। अगेन हाथों को नहीं मोड़ें और किताब को मोड़ लें।
तो वी की डायरेक्शन आ गई, ये देखिए ये इंडेक्स फिंगर वी की डायरेक्शन में जानी चाहिए और ये कर दिया बी की डायरेक्शन, ये तो गलत है, कॉपी के अंदर जा रही है तो हमें अंदर डाल देना है बी को। ये देखिए अंदर चली गई। अब फोर्स की डायरेक्शन निकालने के लिए थर्ड फिंगर यानी कि हमें खोल लेना है अपना थंब, तो यानी कि ऊपर की तरफ इस तरफ हमें मिल जाएगा। तो यहीं पे बना दीजिए, इस डायरेक्शन में फोर्स जो है वो लगेगी, ये डायरेक्शन होगी फोर्स की। तो ये यूनिट वेक्टर जो बोल रहे हैं उसकी डायरेक्शन बता रहे हैं, वो यहाँ पर हम बता सकते हैं। वी क्रॉस बी ही कर रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं। अब आ जाइए इस क्वेश्चन पर, यहाँ पर अंदर जा रही है और क्यू जो है वो इस टाइम इस साइड जा रहा है, तो हमें कॉपी मूव कर देना है, वी की डायरेक्शन में इंडेक्स फिंगर रख देनी है, वी की डायरेक्शन में रख दी इंडेक्स फिंगर। इसको खोला, आ रही है तो गलत डायरेक्शन है, इसको तो अंदर जाना चाहिए। फिर से हमें यहाँ पर ये जो है ये फोर्स दे देगा, तो यानी कि यहाँ पर भी लगा लीजिए, इसको डायरेक्शन लगेगी इस तरफ, ये है फोर्स की डायरेक्शन। अब सीधी कर ली कॉपी। उसके बाद यहाँ पर देखिए ये थोड़ा सा अलग है क्वेश्चन, क्योंकि यहाँ पर राइट साइड जा रही है बी, यानी कि magnetic field की डायरेक्शन बी जो है वो राइट साइड जा रही है और आपका जो चार्ज है वो मूव कर रहा है वेलोसिटी से नीचे की तरफ। हमें वी की तरफ पॉइंट करना होता है, तो उल्टा कर लिया कॉपी को पूरा, वी की डायरेक्शन में रख दिया, बी के डायरेक्शन में क्या ठीक है, अरे इस बार चलो बिल्कुल ठीक आ गया, बी की डायरेक्शन चाहिए ये थी, तो बता सकते हैं एफ की डायरेक्शन क्या होगी, वो बताएगा हमारा थंब। तो खोल लिया तो ये आपकी तरफ आ रहा है। अब इसको कैसे दिखाएं, हम दिखाते हैं इसको यहाँ राउंड कर देंगे और डॉट यहाँ पे कर देंगे। तो डॉट का मतलब है ये जो फोर्स होगी इस चार्ज को लगेगी वो आपकी तरफ धक्का लगेगा। तो हम इस तरह से यहाँ पर इनको दिखा सकते हैं।